नमस्कार, factflashnews में आपका स्वागत है और आज एक ऐसे मुद्दे पर चर्चा करने जा रहे हैं जो गुजरात की राजनीति को प्रभावित करेगा। गुजरात के जो महानगर पालिका के चुनाव होते हैं वो एक वार्ड चार काउंसिलर होते हैं और congress के नेता narendrarawat ने एक आ, सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन की है कि एक वार्ड एक काउंसिलर होना चाहिए और इसको लेकर पाँच साल से भी ज़्यादा वक्त हो गया है, लेकिन जो फाइनल हियरिंग है उसकी जो तारीख है वो आगे ही जा रही है और कल इसकी फाइनल हियरिंग हो सकती है। कपिल सिब्बल narendrarawat के वकील हैं जो वहां पर पैरवी करेंगे और ये ऑनलाइन सुनवाई होगी। narendrarawat हमारे साथ हैं और उनसे चर्चा करेंगे कि ये जो मामला है कितना महत्वपूर्ण है गुजरात की राजनीति को लेकर। रावत जी, आपका स्वागत है। और जिस तरह से मैंने बताया कि गुजरात की जो छः करोड़ की जनता है उन्हें शायद अंदाज़ा नहीं होगा कि जो सुनवाई कल होने वाली है वो गुजरात की राजनीति को कितना बदल सकती है।
आप जानते हैं कि गुजरात राज्य में आठ महानगर पालिकाएं हैं और 162 नगर पालिकाएं हैं और ये आज उनका जो चुनाव पाँच साल में होता है, हर वार्ड में मल्टीपल कैंडिडेट यानी कि एक वार्ड में चार कैंडिडेट होते हैं। ये सिस्टम को हमने सुप्रीम कोर्ट में 2015 में चैलेंज किया था। हमारा ये कहना है और जीपीएमसी एक्ट जो गुजरात का म्यूनिसिपल एक्ट है वो ये बताता है कि एक वार्ड में एक ही बैठक होनी चाहिए। उसके लिए पूरे प्रोविज़न किए हुए हैं, मगर लास्ट 25 साल से गुजरात सरकार ने जिस तरह से उसका जो इम्प्लीमेंटेशन किया है वो गलत किया है, वो हमारा मानना है। क्योंकि हमारे पास भारत के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक एक वार्ड में एक बैठक क्यों होनी चाहिए, तो उसके लिए हमारे पास दलील है। इसका रीज़न ये है कि कोई भी भारत देश में चुनाव होता है और चुनाव में रिजर्वेशन रखा जाता है, तो reservation upliftment of the particular caste और पूरे धर्म के लिए, जैसे कि एससी, एसटी, ओबीसी और महिलाओं की अनामत का प्रावधान किया गया है, तो उनका अपलिफ्टमेंट के लिए ये किया जाता है, तो उनको ये बैठक रिजर्वेशन में मिलती है। मगर कॉरपोरेशन में क्या है कि एक वार्ड के अंदर चार कैंडिडेट रखे जाते हैं, उसमें कोई एक एससी कैंडिडेट होता है, एसटी कैंडिडेट होता है, ओबीसी और दो महिलाएं होती है। तो कहने का हमारा ये है कि कॉन्स्टिट्यूशन का ये भंग हो रहा है और उसके लिए हमने ये दलील सुप्रीम कोर्ट में की थी। 2015 में जब चुनाव के पहले हमने ये पिटीशन रखी थी, तब कॉरपोरेशन का चुनाव दो से तीन महीने पीछे गया था, मगर चुनाव कमीशन ने चुनाव डिक्लेयर करने की वजह से हमारी पिटीशन की सुनवाई नहीं हो पाई थी, मगर पाँच साल तक उसकी सुनवाई नहीं हुई। और उसी प्रोसेस में अगेन 2020 में यही सेम चीज़ होने लगी, तब हमने सुप्रीम कोर्ट में स्टे की बात की, मगर कोरोना की वजह से कोई भी पिटीशन नहीं चल रही थी, इसके लिए हमें नई पिटीशन करनी पड़ी। 25 अगस्त को हमने नई पिटीशन की, सुप्रीम कोर्ट ने उसको एक्सेप्ट की। जब उसकी सुनवाई आई तब हमारे एडवोकेट कपिल सिब्बल ने जो आर्ग्यूमेंट की कि हमारी 2015 की पिटीशन पेंडिंग है, तब सुप्रीम कोर्ट ने यही बोला कि ऐतिहासिक यानी कि हिस्टोरिकली ये दोनों पिटीशन एक साथ चलेगी और 25 तारीख को सुनवाई की गई। मगर गुजरात सरकार, राज्य चुनाव पंच और vadodara म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, इनके सामने हमने ये बात रखी है, हमारी जो पिटीशन हमने दर्ज की है। उन्होंने 25 तारीख को सुनवाई में कुछ दलील नहीं की, मगर उसके बाद जो फिक्स हियरिंग की थी उसमें दो बार उन्होंने एडजॉर्नमेंट मांगा था। लास्ट सुनवाई हुई थी तब भी गुजरात सरकार ने ये बोला कि हमको नई पिटीशन के अंदर जवाब रखना है। तब हमारे एडवोकेट कपिल सिब्बल ने बोला कि नई पिटीशन में आपको जवाब रखने का अधिकार आप मांग रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट उसको एक्सेप्ट करती है तो हम देते हैं, मगर पुरानी पिटीशन में तो कोई आर्ग्यूमेंट है ही नहीं, तो उसकी सुनवाई कर देते हैं। तभी फिर से 8 नवंबर को ये डिसाइड किया गया कि 24 नवंबर को जो सुनवाई होगी वो फाइनल हियरिंग होगी और उसके अंदर गुजरात सरकार अगर जवाब देना चाहे या न चाहे तो भी सुनवाई होगी। तो हमारा ये मानना है कि कल जो सुप्रीम कोर्ट में 12 बजे के बाद ऑनलाइन जो सुना, सुना, सुनवाई होने वाली है, हमें आशा है कि हमको उस टाइम न्याय मिलेगा। और दूसरी तरह हम ये भी कहना चाहते हैं कि गुजरात सरकार भारतीय जनता पार्टी को फ़ायदा करवाने के लिए जिस तरह से हर बार कोर्ट में आके एडजॉर्नमेंट और दूसरी बातें करती वो न करे, क्योंकि ये जो बात है वो हमारे अधिकारों की है और हम यही बात करने आए हैं।
लेकिन रावत जी, ये जो एक वार्ड चार काउंसिलर है तो दोनों पार्टियों को लागू पड़ता है। तो आप जो जिस तरह बता रहे हैं बीजेपी को फ़ायदा हो रहा है, सत्ता पक्ष को फ़ायदा हो रहा है, और मैंने शुरुआत में कहा कि गुजरात की राजनीति इससे बदल सकती है, आ, कैसे ये हो रहा है, क्या क्यों हो रहा है, क्योंकि आम जनता को तो पता नहीं है सब चीज़ें।
नहीं, एक बात समझने वाली बात है कि जो कॉरपोरेशन और म्यूनिसिपैलिटी, उसमें जो एडमिनिस्ट्रेटर होता है उसमें कोई लॉ बनाए नहीं जाते। इसमें इम्प्लीमेंटेशन बॉडी यानी कि मेंटेनेंस बॉडी यहाँ पर जो भी होता है उसमें कॉरपोरेशन के जो इलेक्टेड विंग्स और एडमिनिस्ट्रेशन साथ में मिलके रोड, रास्ता, पानी, गटर, हेल्थ रिलेटेड जो भी हॉस्पिटल्स हैं, ये सबका वहीवट करने का होता है। तो उसमें जो विस्तार के लोगों के रिप्रेजेंटेशन की बात है कि छोटे से एरिया में से एक कैंडिडेट होना चाहिए, जो उनका जो रिप्रेजेंटेटिव होता है वो उनकी आवाज़ कॉरपोरेशन में रखता है। भारतीय जनता पार्टी ने क्या किया, जिस तरह से हमारा जीपीएमसी एक्ट ये बोल रहा है कि पच्चीस हज़ार के पॉपुलेशन पे एक कैंडिडेट होना चाहिए, ये लोग क्या करते हैं, पच्चीस हज़ार के इंटू फोर यानी कि एक लाख की पॉपुलेशन पे चार कैंडिडेट रखते हैं। इससे क्या होता है कि छोटे से एरिया का रिप्रेजेंटेशन होता नहीं है। इसमें आप एक आदमी को कभी रिस्पॉन्सिबल नहीं गिन सकते, क्योंकि चार पैनल में इलेक्टेड हुए हैं, पर्टिकुलर एरिया में से नहीं कि कोई एक एरिया का रिप्रेजेंटेशन करना हो तो चारों में से कोई भी कर सकता है। मगर ये तो बात लोगों की बात हुई कि जिसकी वजह से लोग ये नहीं डिसाइड करना कर पाते कि इसमें कौन सा कैंडिडेट हमारे काम करेगा नहीं करेगा, ऐसी डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी तय नहीं होती है। उसके साथ दूसरी बात भी ये है कि छोटे से एरिया का रिप्रेजेंटेशन करना हो, कोई कास्ट हो, क्रीड हो या कोई भी एरिया का रिप्रेजेंटेशन हो, जो लीडर हो, वो छोटी कम्युनिटी से नहीं आ सकता, क्योंकि एरिया बहुत बड़ा हो जाता है। सपोज आप अभी के जो डिलिमिटेशन कॉरपोरेशन ने किया है तो लगभग वन लाख पॉपुलेशन यानी कि आधी विधानसभा क्षेत्र हुआ, तो आप समझे तो एरिया बहुत बड़ा हो जाता है। तो रिप्रेजेंटेटिव जो भी इलेक्ट होते हैं वो बड़े एरिया में, कौन से एरिया में काम करना, वो लोक प्रतिनिधित्व द्वारा का भंग होता है, वो भी एक कॉन्स्टिट्यूशन की बात है। तो इससे क्या है कि छोटा सा आदमी अगर इलेक्ट होना चाहता है, अपने विस्तार का रिप्रेजेंटेशन करना चाहता है, जिसमें पॉलिटिकल पार्टीज हावी हो जाती है, इससे क्या होगा कि छोटे से छोटा आदमी अपने एरिया का रिप्रेजेंटेशन कर पाएगा और चुनाव लड़ पाएगा।
पर नरेंद्र जी, जिस तरह से आप बता रहे हैं, जितनी आसानी से समझा रहे हैं, बड़ी बड़ी पार्टियों को तो समस्या नहीं होनी चाहिए, इसमें तो छोटी पार्टियों को और जो इंडिविजुअल निर्दलीय लड़ते हैं उनका मौका है।
दूसरा ना, इसमें क्या है बाबा, वही तो बता ना, इसमें क्या है कि जिस तरह से S C, S T, O B C और महिलाओं, congress सरकार ने 2009 में 50% महिलाओं को अधिकार दिया लोकल सेल्फ इलेक्शंस में, यानी कि पंचायत इलेक्शंस, कॉरपोरेशन और म्युनिसिपैलिटी में 50% महिलाओं को रिप्रेजेंटेशन दिया।
gujarat का इतना बड़ा विषय है, gujarat की जनता क्यों इंटरेस्ट नहीं ले रही है?
अभी आप समझ सकते हैं कि एक वार्ड में हर दो महिलाएं होती हैं, तो दो महिलाओं के अंदर जो दो मेल होते हैं, पुरुष होते हैं, वो हावी हो जाते हैं, तो उनका जो अपलिफ्टमेंट करना होता है वो तो होते ही नहीं, उनका कोई से रहता ही नहीं।
लेकिन महिलाओं के वोट तो महिलाओं के सामने गिने जाते हैं ना।
नहीं नहीं, इसमें तो यही है कि चार वोट में से आप एक वोट दे सकते हैं, मैक्सिमम चार वोट दे सकते हैं। आप देख सकते होंगे कि कुछ एरियाओं के अंदर पुरुषों के वोट ज़्यादा होते हैं। अगर कोई शक्तिशाली पुरुष इलेक्ट होता है तो पीछे के तीन जो है, जो एस सी, एस टी और महिलाओं, उनका अपलिफ्टमेंट होता ही नहीं, उनका कोई से रहता ही नहीं है। एक ही लीडर बनेगा, दूसरे लोग चुपचाप बैठे रहेंगे। तो हमारा जो बेसिक फंडामेंटल राइट जो कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि ये रिजर्वेशन इसके लिए दिया गया है कि हर एक S C, S T, O B C.
और महिलाओं का रिप्रेजेंटेशन हो और उसी कास्ट और उसी महिलाओं का इतना बड़ा प्रतिनिधित्व बने जिसकी वजह से वो लोग आगे आए, तो ये तो हो ही नहीं रहा है।
लेकिन रावत जी, गुजरात की सारी महानगर पालिकाओं में यही रूल्स है, तो बाकी लोग बाहर क्यों नहीं आ रहे? क्योंकि पाँच साल से लगातार ये मुद्दा चल रहा है।
पाँच साल से नहीं, पच्चीस साल से ये सरकार इसका गलत अर्थघटन करके ये कर रही है। आपको माहिती दे देता हूं कि पूरे देश के कोई राज्य में इस तरह की सिस्टम नहीं है। आप दिल्ली महानगर पालिका देखिए, आप बॉम्बे महानगर पालिका देखिए, आप कलकत्ता जाइए, आप भोपाल जाइए, आप मद्रास जाइए, पूरे भारत देश में गुजरात के सिवा वन वार्ड वन सिस्टम है। लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के पंचायत की गुजरात की बात करें, सेम रिजर्वेशन है, पचास प्रतिशत महिलाओं का reservation, S C S T O B C reservation. अब जिला पंचायत में एक वार्ड में महिला होती है, दूसरे में यानी उधर बैठक गिनी जाती है, वहाँ पर वार्ड नहीं कहा जाता, एक में पुरुष दूसरे में महिला, इस तरह का रिजर्वेशन है। तो एक ही वार्ड में एक ही कैंडिडेट होना चाहिए, वो कॉन्स्टिट्यूशन भी कहता है, मगर इसका गलत अर्थघटन किया गया और साथ में हमारे बेसिक फंडामेंटल राइट्स जो हमारे अधिकार है वो हमारे भंग होते हैं। आपको दूसरी बताऊं, लोकसभा की बात करें, विधानसभा की बात करें, वहाँ पर जाति के अनुसार कोई बैठक रिजर्व नहीं की जाती। जैसे कि हमारे शहर की baroda की जो baroda शहर की बैठक है, तो बैठक इस पूरी बैठक रिजर्व एससी के लिए है, उसमें एससी के लिए दूसरा कैंडिडेट नहीं हो सकता। एक ही आदमी, एक ही जाति, एक ही महिलाओं का रिप्रेजेंटेशन में एक ही बैठक रिजर्व होती है।
रावत जी, मान माना कि कल 12 बजे सुनवाई हुई और आपके पक्ष में फैसला आ गया, तो गुजरात की राजनीति किस तरह से बदल सकती है?
जिस तरह से 25 साल का भारतीय जनता पार्टी का जो शासन है वो शासन हिल जाएगा, क्योंकि इसमें छोटा से छोटा आदमी इसमें आ सके। अभी जो सीमांकन हो रहा है, the only यही आर्ग्यूमेंट हमारी सुप्रीम कोर्ट में नहीं है। सुप्रीम कोर्ट में हमारी ये आर्ग्यूमेंट भी है कि जिस तरह से महानगर पालिकाओं में डिलिमिटेशन सीमांकन किया जाता है, उसमें चुनाव पंच के साथ बैठ के गुजरात सरकार गलत काम करती है और जिस विस्तारों का सीमांकन किया जाता है उनको जीते ऐसे टुकड़े किए जाते हैं। सीमांकन हर दस साल में होना चाहिए, ऐसा जीपीएमसी एक्ट बोल रहा है, मगर हर पाँच साल को ये लोग रिजर्वेशन जो चेंज होता है, क्योंकि ये लोग एरिया बदल देते हैं। इससे क्या होता है कि रिजर्वेशन का भी लोगों को बेनिफिट नहीं मिलता है, क्योंकि जिस एरिया में हर साल नया होता है, दस साल में एक बार होगा तो रोटेशन में S C S T O B C को रिप्रेजेंटेशन हर एक वार्ड में मिलेगा। ये लोग हर बार डिलिमिटेशन बदल के वही रिजर्वेशन कायमी रहता है, जिसकी वजह से अन्याय भी होता है।
आपको क्या लगता है, पाँच साल से आप सुप्रीम कोर्ट, पाँच साल से ज़्यादा टाइम से आप सुप्रीम कोर्ट में जा रहे हो इस मामले को लेकर, narendrarawat को क्या लगता है कल जब जज इस सुनवाई करेंगे तो अभी तक का जो माहौल आपने देखा है, क्या आपकी बात मान ली जाएगी या सुनवाई आपके?
देखो, हमारी जो अगर ये कॉन्स्टिट्यूशनल आर्ग्यूमेंट इतनी मजबूत नहीं होती तो पुरानी पिटीशन खारिज की गई होती। उसके बाद हमने तीन महीने के अंदर यानी कि अगस्त में की दूसरी पिटीशन भी हमारी एक्सेप्ट हो चुकी है। दोनों पिटीशन साथ में चलाने का सुप्रीम कोर्ट ने किया हुआ है और ये कॉन्स्टिट्यूशनल आर्ग्यूमेंट है और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के अंडर होता है। तो ये हमारी जो मांग है और हमारी बात है इतनी अहम है क्योंकि इसको रिजेक्ट नहीं कर सकते। इसके लिए gujarat सरकार कुछ न कुछ बहाने बना के लास्ट तीन डेट एडजॉर्नमेंट के निकाले हैं, मगर मुझे लगता है कल कौन सा बहाना लेके वो आते हैं हम देखते हैं। मगर जिस तरह से कॉरपोरेशन के और महानगर पालिका जिला पंचायत के चुनाव gujarat चुनाव पंच ने तीन महीने के बाद करने का कोरोना के बाद का निर्णय लिया है, यानी कि फरवरी में करने वाले हैं। मगर कल, कल का जो हमारा जो निर्णय आएगा, हमें विश्वास है कि gujarat की राजनीति और भारतीय जनता पार्टी जो डर रही है, हमने सुना भी था कि वो आज शायद चौबीस तारीख के पहले चुनाव डिक्लेयर करने वाले थे, मगर वो कर नहीं कर पाए क्योंकि जिस तरह से कि कोरोना दिवाली के बाद उसकी जो स्पीड बढ़ी और जिस तरह से हालात है, कर्फ्यू लगाए हैं, इसके लिए भाजपा सरकार बहुत असंबंध में है। तो हमें विश्वास है कि कल gujarat सरकार आर्ग्यूमेंट करे हमारी दलील के सामने, मगर कल कौन सा बहाना लेके अगर एडजॉर्नमेंट ना हो, ऐसी हम आशा रखते हैं।
रावत जी, फिर एक सवाल यही पूछ रहा हूँ जो बार-बार पूछ रहा हूँ कि इतना महत्व का है, gujarat की राजनीति बदल सकती है, छोटा आदमी चुनाव लड़ सकता है, पाँच साल से ये मुद्दा है, आम लोग क्यों नहीं जुड़ रहे हैं? क्योंकि इस मामले पे मैंने चर्चा नहीं देखी है।
नहीं नहीं, this is this is basically कोई भी चुनाव होता है तो उसमें भारत डेमोक्रेटिक कंट्री है, उसमें जो भी रूल्स बनते हैं तो रूल्स के मुताबिक कोई भी आदमी आर्ग्यूमेंट करेगा तो चलेगा नहीं। ये आंदोलन का विषय नहीं है, बेसिक हमारे फंडामेंटल राइट्स का होता है और उसके लिए हमें लड़ना पड़ता है कि जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन है इसमें कुछ गलत होता है तो हमारे पास कोर्ट के सिवा दूसरा कोई सहारा नहीं होता कि कॉन्स्टिट्यूशन के अगर कोई भी भंग होता है, कोई गलत काम करता है तो उसके लिए चैलेंज कोर्ट में करना पड़ता है। सामान्य प्रजा को समझ में नहीं आता है, मगर ये कल हमारा जो पिटीशन है, अगर कल उसका निर्णय आएगा तो प्रजा में उसका इफेक्ट दिखेगा।
ये रावत की जीत होगी या रावत की लड़ाई है या congress की लड़ाई है?
नहीं, ये congress की लड़ाई नहीं, narendrarawat की लड़ाई नहीं, ये आम आदमी की लड़ाई है। ये एक छोटे से आदमी को चुनाव लड़के अपना प्रतिनिधित्व मिले, एससी, एसटी, ओबीसी और महिलाओं का ये विजय होगा।
देखिए, congress क्यों नहीं गया फिर? यही मामला था तो फिर congress क्यों नहीं गया सुप्रीम कोर्ट?
नहीं नहीं, पार्टी की तरफ से नहीं गए। इसमें क्या था कि दो हज़ार पंद्रह में मैंने ये संशोधन किया था सबके नज़र में ये नहीं आया था। हमने फिर ये बात ही पार्टी में पार्ट, पार्टी में रखी थी। पार्टी ने हमें हेल्प भी किया है। कपिल सिब्बल को मदद करने के लिए हमारे बड़े वरिष्ठ नेताओं ने संपर्क करके ये केस में आ, हमारा रिप्रेजेंट करे ऐसी बात भी की थी। उनका पूरा सहकार है। congress पार्टी भी चाहती है कि S C S T O B C और महिलाओं को अपना अधिकार मिले और वो लोगों का रिप्रेजेंटेशन बढ़े। छोटे से छोटा आम आदमी चुनाव लड़ पाएगा। आप जानते हैं कि चुनाव बहुत महंगे हैं। एक लाख सूरत और अहमदाबाद में तो डेढ़ लाख के पॉपुलेशन पे एक वार्ड बना है, जबकि ढाई लाख की एक विधानसभा क्षेत्र होता है। तो छोटे से आदमी को लड़ना भी बहुत बड़ा मुश्किल हो जाता है। और ये इतना बड़ा कॉरपोरेशन, इतना बड़ा क्षेत्र नहीं होता जिसमें लाखों करोड़ों रुपया खर्च के आदमी जाएगा, क्योंकि दिस इज़ बेसिकली एक मेंटेनेंस बॉडी है जिसमें लोगों के छोटे छोटे प्रश्न होते हैं, रास्ते के होते हैं, पानी के होते हैं, गटर की समस्या के, हेल्थ रिलेटेड होते हैं, दूसरी सुविधाओं के होते हैं। उसमें इतना बड़ा इलेक्शन और इतना बड़ा खर्चा और छोटे से एरिया का आदमी, छोटा आदमी इसमें रिप्रेजेंट करे, ऐसी हमारी आम आदमी को हक मिले, ये हमारी मांग है।
खूब खूब धन्यवाद रावत जी हमसे चर्चा करने के लिए। और जिस तरह से हमने शुरुआत की थी कि गुजरात की राजनीति को बदल देने वाला जो निर्णय है वो कल सर्वोच्च अदालत से आ सकता है। एक आम आदमी जैसे मतदान कर सकता है वैसे चुनाव भी लड़ सकता है, मगर आजकल जिस तरह से चुनाव महंगे हो गए हैं, खूब पैसे लगते हैं और उसमें भी जब आपका क्षेत्र बढ़ जाए तो वो क्षेत्र में आपको और पैसे लगते हैं। नगर निगम का जो चुनाव होता है वो वो एक वार्ड एक काउंसिलर यदि हो जाता है तो काफ़ी लोग इस चुनाव में भी सामने आएंगे, अलग-अलग प्रतिनिधित्व करेंगे और वो लोग भी चुनाव लड़ सकते हैं। मगर जिस तरह से फिलहाल जो सीमांकन है उसमें आम आदमी का चुनाव लड़ना असंभव है। हो सकता है कि कल सुप्रीम कोर्ट इस पर गौर करे, सुनवाई करे और सर्वोच्च अदालत जो भी फैसला सुनाएगा वो सबको स्वीकार होगा। और रावत जी हमारे साथ इस बारे में चर्चा कर रहे हैं, साढ़े पाँच साल से वो इस बारे में लड़ भी रहे हैं। उनका कहना है कि पार्टी भी साथ दे रही है, वो और भी अच्छी बात है।